Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल padhoge to badhoge. अगर आप सीखना चाहते हैं रोज कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class twelfth exercise seven F, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्वेश्चन नंबर एक से। तो फटाफट शुरू कर देते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। और अगर आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ रहा है, वहाँ से आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक में पार्ट ए हमें क्या करना है, यहाँ पर समाकलन टू एक्स की power n minus one upon x की power n plus three into d x. तो हमें ध्यान से देखना होगा कि अगर हम इस फंक्शन को t मान लें तो ये x की पावर n minus one हमारा गायब हो सकता है। तो यहाँ पर माना x की power n plus three equal to t, x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, x की पावर n का n into x की power n minus one plus three का जीरो डी टी बटे डी एक्स, टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, और इस डी एक्स को इधर ले आएंगे तो x की power n minus one into d x बराबर डी टी बटे एन। समाकलन टू ये बाहर निकाल लेंगे, x की power n minus one into d x को हम लिखेंगे डी टी बटे एन अपॉन टी। अब देखिए ये क्लियर है ना, टू अपॉन एन यूं ही रहेगा और वन अपॉन टी का log mod t plus c, t की वैल्यू पुट कर दीजिए, t का मान है x की पावर n plus three, तो two upon n log mod x की power n plus three plus c. चल देते हैं बी पार्ट पर।
समाकलन फोर एक्स क्यूब बटे एक्स की पावर चार प्लस पाँच की होल पावर पाँच इंटू डी एक्स। अब देखिए यहाँ पर भी अगर हम इस फंक्शन को टी मान लें तो हमारा एक्स क्यूब चला जाएगा, क्योंकि ये पहचानना बहुत ज़रूरी है। अगर किसी भी फंक्शन का अवकल गुणांक वहाँ पर आपको लिखा मिल जाए तो आप उसे तुरंत टी मान लीजिए। तो माना x की power four plus five equal to t, x के सापेक्ष अवकलन x की पावर फोर का हो जाएगा फोर इंटू एक्स क्यूब, पाँच का जीरो बराबर डी टी बटे d x, x cube into d x बराबर डी टी बटे चार। अब यहाँ पर देखिए चार तो यहाँ से कोई ज़रूरी हटाना नहीं था, तो यहाँ पर देखिए चार तो बाहर आ जाएगा, ये वाला चार बाहर, समाकलन एक्स क्यूब और डी एक्स का मान है डी टी बटे चार, ये एक्स क्यूब डी एक्स का मान है डी टी बटे चार और इसको टी माने हो, टी की पावर फाइव, तो चार, ये भी चार बाहर आ जाएगा, टी की power minus five into d t, ये कट जाएगा, तो टी की power minus five plus one upon minus five plus one plus c, तो माइनस का एक बटे चार टी की पावर माइनस चार प्लस सी, माइनस एक बटे चार टी की वैल्यू पुट कर देंगे, तो टी की वैल्यू है क्या, एक्स की पावर फोर प्लस फाइव की होल पावर माइनस चार प्लस सी, तो एक बटे एक्स की पावर चार प्लस पाँच माइनस का प्लस सी की होल पावर चार, ये ऊपर था ना, इसको नीचे ले आया तो वो निगेटिव से पॉजिटिव बन गया। चल देते हैं सी पार्ट पर।
समाकलन x बटे नौ minus four x square into d x. यहाँ पर भी देखिए, अगर इस फंक्शन को हम t मान लेते हैं तो ये ऊपर वाला x चला जाएगा। तो माना नौ minus four x square equal to t, नौ का जीरो माइनस का आठ एक्स बराबर डी टी बटे डी एक्स, तो x डी एक्स बराबर डी टी बटे माइनस आठ। यहाँ पर देखो x गायब हो जाएगा, डी एक्स गायब हो जाएगा, जिसकी जगह पर डी टी बटे माइनस आठ आ जाएगा, और इस फंक्शन को तो t मान लिया है तो ये t हो जाएगा। एक बटे माइनस आठ बाहर, one upon t d t minus एक बटे आठ log mod t plus c, t की वैल्यू पुट कर देंगे नौ माइनस चार एक्स स्क्वायर माइनस एक बटे आठ लॉग मॉड नौ माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस सी। तो इस तरीके से इसको हम लोग लगा सकते हैं। चल देते हैं नेक्स्ट पार्ट पर, डी पार्ट, समाकलन e की power root x upon root x into d x. अब यहाँ पर देखिए, अगर हम यहाँ पर रूट एक्स को टी मान लें तो ये जो बटे में रूट एक्स चल रहा है ये गायब हो जाएगा। तो देखो माना root x equal to t, root x का one upon two root x d t बटे डी एक्स।
तो dx बटे रूट एक्स बराबर dx बटे रूट एक्स बराबर टू डी टी। अब वैल्यू पुट करेंगे तो यहाँ रूट एक्स की जगह पे तो टी आ जाएगा, तो समाकलन e की पावर t और dx बटे रूट एक्स, dx बटे रूट एक्स की जगह पर टू डी टी आ जाएगा इंटू टू डी टी। अब टू को आगे निकाल लेंगे, e की power t into D T, तो टू इंटू ई की पावर t का समाकलन e की पावर t plus सी होता है, t की वैल्यू पुट कर देंगे रूट एक्स, दो इंटू ई की power root x plus c. चलिए चलेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो में कई पार्ट हैं। ए पार्ट क्या कह रहा है, समाकलन e की power a tan inverse x बटे one plus x square into d x. यहाँ पर भी आपको बिल्कुल ही ये देखते रहना है कि कहाँ पर किसका अवकल गुणांक लिखा हुआ है। तो हमने यहाँ पर देखा अगर e की पावर जो लिखी लगी हुई है उसको t मान लें तो इसका अवकल गुणांक ये लिखा हुआ है। कांस्टेंट राशि से आप ज़्यादा घबराया ना करें, वो हमारी एडजस्ट हो जाती है। माना a into tan inverse x equal to t, x के सापेक्ष अवकलन a constant tan inverse x का one upon one plus x square बराबर डी टी बटे डी एक्स, तो डी एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर डी टी बटे ए। तो वैल्यू पुट करने जा रहे हैं, समाकलन e की पावर, इसको तो t माना है, यहाँ t लिखा दीजिए, e की पावर t dx बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, जिसको हम क्या लिखेंगे, dt बटे a।
क्लियर है? वन अपॉन ए तो कांस्टेंट आ जाएगा और e की power t into d t, one upon a e की पावर t का e की पावर t plus सी। तो क्या बन जाएगा, अवकलन कर देंगे, e की पावर t का हो गया, सॉरी समाकलन। अब वैल्यू पुट करेंगे, value a tan inverse x, तो वन अपॉन ए इंटू ई की power a tan inverse x plus c. चलिए बी पार्ट देखिए, समाकलन e की पावर tan इनवर्स x बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो यहाँ पर भी बिल्कुल सिंपल है, इसको हम t मान लें तो ये हमारा गायब हो जाएगा। माना tan inverse x equal to t, x के सापेक्ष अवकलन tan इनवर्स x का one upon one plus x square बराबर डी टी बटे डी एक्स, इस डी एक्स को इधर ले आएंगे तो डी एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर डी टी। समाकलन e की पावर tan इनवर्स x को लिख देंगे e की पावर t का e की पावर t, e की पावर tan इनवर्स x है, इसकी जगह पर लिख देंगे e की पावर t बटे one plus x square into d x, तो इसकी जगह पर आ जाएगा डी टी। अब समाकलन कर देंगे e की पावर t का e की पावर t प्लस सी, ये समाकलन कर दिया, t की वैल्यू पुट कर देंगे tan इनवर्स x, तो e की power tan inverse x plus c. C part देखेंगे, समाकलन e की पावर cos इनवर्स x बटे under root one minus x square into d x. यहाँ पर भी अगर आप ध्यान दें तो cos इनवर्स x को अगर हम t माने तो ये वैल्यू हमारी गायब हो जाएगी। तो माना कॉस इनवर्स एक्स बराबर टी और एक्स के सापेक्ष अवकलन कॉस इनवर्स एक्स बराबर minus one upon under root one minus x square बराबर डी टी बटे डी एक्स, डी एक्स बटे under root one minus x square, ये डी एक्स इधर बुला लिया, बराबर माइनस का डी टी। वैल्यू पुट कर दीजिए, समाकलन ई की power t into D T और माइनस लगा दीजिए आगे, माइनस ई की पावर टी का समाकलन ई की power t plus c, t की वैल्यू पुट कर दीजिए, टी का मान है cos inverse x minus e cos inverse x plus c, ये आ गया इसका आंसर। चलेंगे डी पार्ट पर। देखिए उम्मीद करते हैं कि आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है ना, समझते रहिए। और एक बात ध्यान रखें कि मेरा व्लॉग चैनल आप अगर देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, बच्चे उसको सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। ज़्यादा व्लॉग नहीं डालता हूँ, बस आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ई की power m sec inverse x upon x under root x square minus one into d x, तो क्या हो जाएगा? देखिए अगर हम यहाँ पर देखें कि m sec इनवर्स x को t माने तो x under root x square minus one हमारा गायब हो जाएगा। माना m into sec inverse x बराबर t, m constant, sec inverse x का one upon x under root x square minus one बराबर डी टी बटे डी एक्स।
M d x x under root x square minus one बराबर डी टी। अब यहाँ पर हम m को बटे में भेज देंगे तो क्या बन जाएगा, डी एक्स बटे x under root x square minus one बराबर डी टी बटे m। वैल्यू पुट कर देंगे, समाकलन इसको तो t माने तो यहाँ पर लिख देंगे t e की पावर t और dx बटे x under root x square minus one को हम लिख देंगे डी टी बटे m। तो ये बटे का m बाहर आ जाएगा, एक बटे m e की power t into D T. अब e की पावर t का समाकलन कर दीजिए, वन अपॉन एम ई की पावर t का e की power t plus c, t की वैल्यू पुट कर दीजिए, आंसर आ जाएगा। t की वैल्यू है m sec इनवर्स x, एक बटे m e की power sec inverse x plus c. ठीक है, चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन पर। तीन में भी कई पार्ट हैं, कई पार्ट हैं इसमें क्वेश्चन में, पूरे अभ्यास में सब पार्ट ही लगे हुए हैं। तो पहला part A sec inverse x sorry sec x into cosec x बटे log cot x into d x. तो अगर हम ये बात आप याद कर लीजिए बिल्कुल बढ़िया से कि लॉग कॉट एक्स का अवकल गुणांक sec x into cosec x होता है। कैसे करके दिखा देते हैं आपको। माना log cot x equal to t, x के सापेक्ष अवकलन लॉग टी, लॉग टी का one upon t, log t का वन अपॉन टी, जिसको टी माना उसके अवकलन से गुणा कॉट एक्स का माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स।
और टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, माइनस ये यहाँ लगा दिया। कॉट को हम लोग लिख सकते हैं वन अपॉन कॉट है टेन होगा, तो हम लिख सकते हैं साइन एक्स बटे कॉस एक्स। कॉस एक्स को लिख सकते हैं एक बटे साइन स्क्वायर एक्स बराबर डी टी बटे डी एक्स। इस साइन से ये स्क्वायर कट गया तो बन जाएगा एक बटे कॉस सेक एक्स इंटू एक बटे साइन कॉस सेक एक्स, और ये बटे का डी एक्स यहाँ आ जाएगा, ये रहेगा डी टी और माइनस उधर पहुँचा देंगे। तो ये फंक्शन पूरा का पूरा आपका गायब हो गया। अब क्या हो जाएगा, समाकलन वैल्यू पुट करेंगे, इसको तो हमने टी माना है तो यहाँ पर आ जाएगा टी और ये सब गायब हो जाएगा, तो minus one upon t into d t, तो इसकी जगह पर टी आ गया, ऊपर वाला ये डी एक्स की जगह पर आ गया माइनस का डी टी, तो माइनस ये लगा हुआ डी टी ये लगा हुआ। अब माइनस को हम बाहर ले लेंगे, समाकलन one upon t d t, तो वन अपॉन टी का होता है माइनस, ये लगा हुआ है log mod t plus c, t की वैल्यू पुट कर दीजिए, टी की वैल्यू है log cot x minus log mod log cot x plus c, ये आ गया आंसर। क्लियर है? चलते हैं इसके बी पार्ट पर। समाकलन सेक स्क्वायर लॉग एक्स बटे एक्स इंटू डी एक्स। तो देखिए आप 90% केसेस में देखेंगे कि टेन, कॉस, साइन, त्रिकोणमितीय अनुपात जितने भी होंगे उनके जो एंगल में वैल्यू लिखी होती है उसको हम लोग टी मानेंगे। तो लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स होता है, इसीलिए लॉग एक्स को टी मान रहे हैं ताकि ये बटे का एक्स हट जाए। तो माना Log x equal to t, log x का वन अपॉन एक्स बराबर डी टी बटे डी एक्स, डी एक्स को इधर भेज देंगे, डी एक्स बटे एक्स बराबर डी टी, वैल्यू पुट कर देंगे। समाकलन सेक स्क्वायर लॉग को टी माना है, एक्स बटे डी एक्स की जगह पर डी टी आ जाएगा, और सेक स्क्वायर टी का समाकलन टेन टी प्लस सी होता है। ठीक है, टी की वैल्यू पुट कर देंगे लॉग एक्स, तो आंसर आ जाएगा tan log x plus c. चलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट पर। समाकलन x plus one x plus log x का होल स्क्वायर अपॉन एक्स। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा क्या हो जाएगा। हम इस x को इस फंक्शन के बटे में रख लें पहले, तो हो जाएगा, जब इसके बटे में रखेंगे तो x plus one upon x into x plus log x का whole square into d x. यहाँ बाई पार्ट कर दीजिए तो x बटे x करेंगे तो वन आ जाएगा और one plus x into x plus log x का whole square into d x. माना x plus log x equal to t, x का वन लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स बराबर टी का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स, क्योंकि x के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं। ठीक है ना, तो देखिए one plus one upon x बटे का डी एक्स यहाँ ले आएंगे बराबर डी टी। अब ये हमारा प्रतिस्थापित हो जाएगा, डी टी आ जाएगा और इसको टी माना था तो बन जाएगा समाकलन t square d t, one plus one upon x d x की जगह पर डी टी आ गया और इसको माना था टी टी स्क्वायर, तो टी स्क्वायर का समाकलन होता है टी क्यूब प्लस तीन प्लस सी, टी क्यूब बटे तीन प्लस सी। टी की वैल्यू पुट कर देंगे, टी की वैल्यू है x plus log x, तो x plus log x का whole cube upon three plus c, ये हमारा आंसर आ गया। चलिए चलेंगे हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, पार्ट नंबर थ्री का डी, समाकलन साइन एक्स बटे sine x minus alpha into d x. अब क्या करेंगे, यहाँ पर इस क्वेश्चन में ध्यान से देखें, याद रखें ये क्वेश्चन जब भी आपको मिले तो नीचे वाला जो ये कोण है, एंगल है x minus alpha, इसी को आप टी मानेंगे, इसी को क्या मानेंगे, टी मानेंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, माना x minus alpha equal to t, x के सापेक्ष अवकलन कर देते हैं तो x का वन अल्फ़ा का जीरो बराबर डी टी बटे डी एक्स, डी एक्स इधर बुला लेंगे, डी एक्स बराबर डी टी। अब क्या करेंगे, डी एक्स की जगह पर डी टी रख देंगे, पुट कर देंगे। और यहाँ पर जो ऊपर x है ना, यहाँ पर ध्यान रखें, ये जो x है इस x की जगह पर हम वैल्यू पुट करेंगे। क्या पुट करेंगे, देखिए यहाँ से निकाल लीजिए, माइनस का अल्फ़ा उधर चला जाएगा तो x बराबर t plus alpha. तो समाकलन साइन t plus alpha बटे साइन t और dx की जगह पर आ जाएगा dt। अब देखिए क्या करेंगे, ऊपर साइन ए प्लस बी का फार्मूला लगा देंगे, sine t cos alpha plus cos t sine alpha बटे sine t into d t. समाकलन sine t into cos alpha बटे sine t into d t plus समाकलन, देखिए बाई पार्ट भी कर रहे हैं और डी टी को ला रहे हैं, समाकलन को भी तोड़ रहे हैं दोनों पदों के पास में। यहाँ पर क्या हो जाएगा, cos t into sine alpha बटे sine t into d t.
साइन से साइन कट जाएगा, कॉस अल्फा कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, बचेगा समाकलन one d t plus sine alpha cos बटे sine cot t d t. तो वन डी टी का टी, वन डी टी का टी, टी आगे लगा दिया, प्लस साइन अल्फा, तो कॉट टी का समाकलन होता है log mod sine t plus c. T की वैल्यू पुट करेंगे तो टी की वैल्यू है x माइनस अल्फ़ा रख देंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा x minus alpha into cos alpha plus sine alpha log mod sine x minus alpha plus c. Clear? तो ये हमारा आंसर आ गया। एक बात विशेष ध्यान रखें, आप समाकलन का चैप्टर पढ़ रहे हैं, आंसर के पीछे बिल्कुल ना भागें, क्योंकि किताब से आंसर आपका हो सकता मैच ना करे, तो उसमें कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप बिल्कुल भी ना घबराएं, बिल्कुल सही लगा हुआ, सटीक लगा हुआ है, आंसर के पीछे ना भागें, ठीक है ना। चलिए चल देते हैं क्वेश्चन नंबर चार पर, जिसमें दो पार्ट दे रखे हैं। पहला पार्ट क्या है, ए पार्ट समाकलन e की power two x minus one upon e की power two x plus one into d x. तो हम क्या करेंगे, ऐसे क्वेश्चन में हम e की पावर x कॉमन ले लेंगे। तो ऊपर से e की पावर x कॉमन ले लिया, टू एक्स है एक ले लिया, तो क्या बचा e की पावर x माइनस e की पावर माइनस एक्स बटे e की पावर x यहाँ भी ले लिया, तो e की पावर x प्लस e की power minus x into d x. अब ये कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पर अगर हम इस फंक्शन को t माने तो ये ऊपर वाला गायब हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। तो यही करने वाले हैं, माना e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स बराबर t, e की पावर x का e की पावर x, e की पावर t का e की पावर t, जिसको t माना उसके अवकलन से गुणा e की पावर माइनस एक्स, तो ये हो जाएगा माइनस का, और t का हो जाएगा डी टी बटे डी एक्स। इधर बुला लेंगे तो हो जाएगा e की पावर x माइनस e की power minus x into d x बराबर डी टी।
तो e की पावर x minus e की power minus x d x, जिसको हम क्या बोलेंगे dt, और नीचे वाली वैल्यू को हमने t माना था तो बटे में आ जाएगा t। तो one upon t d t log mod t plus c, value put करेंगे तो हो जाएगा log mod e की पावर x plus e की power minus x plus c. Clear है? चलेंगे इसके बी पार्ट पर। समाकलन log under root x plus one upon x plus one into d x. तो जहाँ तक कि हमको दिख रहा है कि अगर हम इस वैल्यू को t माने तो ये नीचे वाली वैल्यू रिपीट होगी और ये कटेगी। कैसे? Log t का वन अपॉन टी, जिसको t माना उसके अवकलन से गुणा, तो रूट एक्स का one upon two root x होता है, ठीक है। तो बनेगा बनेगा निश्चित बनेगा। तो मान लीजिए, माना log under root x plus one बराबर t, log t का वन अपॉन टी, अवकलन कर रहे हैं, ठीक है ना, लिख देते हैं x के सापेक्ष अवकलन। तो log t का वन अपॉन टी, जिसको t माना उसके अवकलन से गुणा, तो रूट टी का one upon two root t, और जिसको t माना उसके अवकलन से गुणा x का वन, वन का जीरो बराबर dt बटे डी एक्स। अब देखिए वन अपॉन टू और रूट रूट की गुणा हो जाएगी x plus one आ जाएगा बराबर dt, और बटे का डी एक्स इधर बुला लेंगे तो आ जाएगा डी एक्स बटे एक्स प्लस वन बराबर टू डी टी। आपके मन में एक बात आ रही होगी, सर जी आपको कैसे पता चल जाता है कि ये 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 कटेगा? तो एक्सपीरियंस है, आपको भी एक्सपीरियंस आ जाएगा जब आप प्रैक्टिस करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, तो आपको भी पता चल जाएगा किसको माने कि क्या बनेगा, ठीक है। अवकलन बहुत अच्छे से आना चाहिए इसके लिए। तो डी एक्स बटे एक्स प्लस वन बराबर टू डी टी। अब क्या करेंगे, समाकलन log x plus one बराबर टी, तो क्या बनेगा भैया देखिए, t into two d t और डी एक्स बट्टे एक्स प्लस वन तो हमारा गायब हो जाएगा, two constant t d t और समाकलन कर देंगे, टी का हो जाएगा टी स्क्वायर बटे दो प्लस सी, दो से दो ये कट गया, टी की वैल्यू पुट कर दीजिए, टी की वैल्यू है log root x plus one, log root x plus one का स्क्वायर प्लस सी। ठीक है, चलिए हम लोग चलेंगे क्वेश्चन नंबर पाँच के ए पार्ट पर। समाकलन साइन ब्रैकेट में tan inverse x upon one plus x square into d x. तो हम क्या करेंगे, देखिए बिल्कुल सिंपल है, अगर इसको टी मान लें तो ये चला जाएगा, तो माना tan inverse x equal to t, x के सापेक्ष अवकलन tan इनवर्स एक्स का one upon one plus x square बराबर डी टी बटे डी एक्स, तो डी एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर डी टी, ये हो जाएगा समाकलन sine t, sine t clear है, और डी एक्स बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह पर हम क्या रखेंगे डी टी, तो साइन टी का माइनस का cos t plus c, t की वैल्यू पुट कर देंगे तो माइनस का cos tan inverse x plus c, ये हमारे पास वैल्यू आ गई। क्लियर है। चल देते हैं नेक्स्ट पार्ट पर, जो काफ़ी इम्पोर्टेंट पार्ट है।
और इस क्वेश्चन के आपको चार रूप मिलेंगे। पहला one upon one minus tan x into d x, दूसरा one upon one plus tan x into d x, तीसरा one upon one minus cot x into d x, और चौथा है one upon one plus cot x into d x. और इन चारों रूपों को आप एक ही मेथड से हल कर सकते हैं, बस आपको बढ़िया से प्रैक्टिस कर लेनी है। सबके लिए मेथड अलग-अलग बिल्कुल नहीं है, तो ध्यान से देखें। कुछ बी पार्ट में क्या लिखा हुआ है, one upon one minus tan x into d x. तो समाकलन one upon one minus sine x बटे cos x into d x, समाकलन one upon cos x minus sine x बटे cos x into d x. Clear है ना? अभी तक तो कोई ऐसा स्टेप आया नहीं जो आपको ना आता हो। सबसे नीचे वाला ऊपर चला जाएगा, डी एक्स के पास में कॉस एक्स बटे cos x minus sine x into d x. अब देखिए यहाँ पर क्या करना है, हमें एक बटे दो से गुणा और दो से गुणा करना है, यानी दो से गुणा भाग कर देना है। Cos x minus sine x into d x. ये स्टेप ध्यान रखिएगा, और बच्चे यही स्टेप भूल जाते हैं, इसीलिए उनका क्वेश्चन नहीं लगता है। और यही इसका एडिशनल स्टेप है। इस क्वेश्चन को मैंने सभी बच्चों को ये कहकर याद करवा दिया है, दो से गुणा भाग। ठीक है, चारों रूपों में आपको ये करना है। तो एक बट्टे दो बाहर रहेगा और इस कॉस एक्स को हम लिखेंगे cos x minus sine x अपने पास से ले आए, प्लस कॉस एक्स फिर से लिख दिया, क्योंकि दो बार कॉस एक्स था, एक बार ये लिखा हुआ है, एक बार ये लिखा हुआ है, दो बन गए। और माइनस आप अपने पास से लाए हैं तो प्लस साइन एक्स ऐसे लिख दीजिए बटे cos x minus sine x into d x. अब आप कर दीजिए बाई पार्ट, एक बार इतने के बटे लिख दीजिए और एक बार आप इतने के बटे में लिख दीजिए, ठीक है ना। और याद रखें, समाकलन में होने वाली सबसे बड़ी गलती, बच्चे ब्रैकेट का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो ब्रैकेट का इस्तेमाल ज़रूर करें, क्योंकि अगर आप ब्रैकेट का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अब जैसे ही हमने बाई पार्ट किया, तुरंत एक बटे दो बाहर है, ब्रैकेट लगाया। और ये गलती आप नहीं करेंगे, आपके नंबर हर टेस्ट में और एग्ज़ाम में भी कटेंगे। समाकलन cos x minus sine x बटे cos x minus sine x into d x plus समाकलन cos x plus sine x बटे cos x minus sine x into d x, bracket बंद कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर तो ये पूरा कट जाएगा, कटने के बाद क्या बन जाएगा, एक बटे दो ब्रैकेट वन डी एक्स। और दूसरे पार्ट में हमें क्या करना है, अगर हम इसको टी मान लें तो ये चला जाएगा, ठीक है ना। तो केवल इस पार्ट के लिए माना cos x minus sine x बराबर t, cos x का minus sine x, sine x का cos x बराबर डी टी बटे डी एक्स। इस डी एक्स को इधर भेज देंगे तो बन जाएगा sine x plus cos x into d x बराबर माइनस डी टी। अब क्या करेंगे, इसकी जगह पर वैल्यू पुट कर देंगे माइनस डी टी प्लस समाकलन, इसको तो टी माना है तो वन अपॉन टी और sine x plus cos x d x इतना गायब हो जाएगा, जिसकी जगह पर क्या आ जाएगा, माइनस का d t, minus d t.
अब देखिए एक बटे दो वन डी एक्स का एक्स होता है माइनस समाकलन one upon t d t, एक बटे दो x minus log mod t plus c, एक बटे दो ब्रैकेट में x minus log mod t की वैल्यू पुट कर दीजिए, cos x minus sine x, cos x minus sine x bracket बंद प्लस सी। ये हमारा आंसर आ गया। और एक बटे दो के अंदर गुणा भी करा सकते हैं जैसी आपकी इच्छा। ठीक है, चलते हैं सिक्स के ए पार्ट पर। समाकलन sec square x into d x बटे रूट टेन एक्स। अब क्या करेंगे, रूट के अंदर जो वैल्यू लिखी हुई है अगर इसको हम टी मान लें, रूट के अंदर वाली वैल्यू की बात हो रही है, तो ऊपर वाला सेक स्क्वायर एक्स चला जाएगा। माना tan x equal to t, tan x का सेक स्क्वायर एक्स बराबर डी टी बटे d x, sec square x into d x बराबर डी टी, समाकलन one upon root t into d t, t की पावर माइनस एक बटे दो इंटू डी टी, टी की पावर एक बटे दो प्लस का बटे एक बटे दो प्लस सी, क्योंकि जब प्लस वन करोगे तो प्लस का एक बटे दो आ जाएगा। क्लियर है? आप क्या करेंगे, सबसे नीचे वाला सबसे ऊपर दो यहाँ आ जाएगा, टी की वैल्यू पुट कर दीजिए, टी की वैल्यू है टेन एक्स की पावर एक बटे दो प्लस सी, ये आ गया हमारा आंसर। ठीक है, टेन पर रूट भी लगा सकते हैं एक बटे दो हटाकर। चल देते हैं नेक्स्ट पार्ट पर। समाकलन dx बटे x under root one plus log x, अब क्या बन जाएगा, यहाँ पर बहुत ध्यान से देखिए, अगर इस वैल्यू को रूट के अंदर वाली वैल्यू को हम t मान लेते हैं तो ये x बटे वाला x चला जाएगा, ठीक है। माना one plus log x equal to t, one plus log x equal to t, तो वन का जीरो लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स बराबर डी टी बटे डी एक्स, डी एक्स इधर बुला लेंगे, डी एक्स बराबर बटे एक्स बराबर डी टी। समाकलन डी एक्स बटे एक्स को हम क्या लिखेंगे, डी टी बटे अंडर रूट टी। तो t की पावर माइनस एक बटे दो नीचे ऊपर लेकर इंटू डी टी, समाकलन कर देंगे तो t की पावर प्लस का एक बटे दो बटे एक बटे दो प्लस सी, और ये जो सबसे नीचे दो है ऊपर चला जाएगा, t की वैल्यू पुट कर देंगे, t की वैल्यू है वन प्लस लॉग एक्स की पावर एक बटे दो प्लस सी, ये हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पर चलते हैं। ए पार्ट में लिखा हुआ है कॉसेक स्क्वायर एक्स बटे one plus cot x into d x. अब क्या करेंगे, इसको t मान लेंगे, ये ऊपर वाला पार्ट गायब हो जाएगा। माना one plus cot x equal to t, one का जीरो कॉट एक्स का minus cosec square x d t बटे डी एक्स, तो cosec square x into d x बराबर माइनस का डी टी। अब क्या हो जाएगा, समाकलन, ये माइनस आगे लगा देंगे, cosec square x d x की जगह पर डी टी लिख देंगे, नीचे वाले को टी माना है तो वन अपॉन टी माइनस का log mod t plus c, t की वैल्यू पुट कर देंगे, minus log mod one plus cot x plus c.
देखिए चलते हैं इसके बी पार्ट पर। तो बी पार्ट में है समाकलन साइन एक्स बटे वन प्लस कॉस एक्स। अब इसमें आप इस पूरे फंक्शन को टी मान लीजिए और आपका ये साइन एक्स डी एक्स चला जाएगा। ये आपका एच डब्ल्यू हो सकता है। सी पार्ट पर देखिए, क्योंकि आप ये रिपीटेड क्वेश्चन है, अभी हमने ऐसा क्वेश्चन बताया था। Sine root x upon root x into d x, इसमें आप अगर रूट एक्स को टी मान लेंगे तो ये बटे का रूट एक्स गायब हो जाएगा, ठीक है ना। देखिए इसमें हम करके दिखा देते हैं थोड़ा सा। माना root x equal to t और अवकलन करेंगे एक्स के सापेक्ष तो रूट एक्स का one upon two root x बराबर डी टी बटे डी एक्स, डी एक्स को इधर बुलाएंगे, रूट एक्स बराबर टू डी टी, तो डी एक्स बटे रूट एक्स समाकलन two d t, d x बटे root x two constant d t, और यहाँ बन जाएगा साइन टी और टू और साइन टी का minus cos t plus c, t की value root x minus two cos root x plus c. चलिए डी पार्ट देखते हैं। समाकलन साइन एक्स बटे वन प्लस कॉस एक्स का whole square into d x, ये बिल्कुल बी पार्ट जैसा है। तो इसमें आपको क्या करना है, ये अंदर वाले फलन को टी मान लेना है। माना one plus cos x equal to t, one का जीरो और कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स बराबर डी टी बटे डी एक्स, तो साइन एक्स डी एक्स बराबर माइनस का डी टी। वैल्यू पुट कर देंगे, साइन एक्स गायब हो जाएगा, डी एक्स गायब हो जाएगा, माइनस का डी टी आ जाएगा बटे वन प्लस कॉस एक्स का आ जाएगा टी स्क्वायर माइनस टी को ऊपर ले चलेंगे, टी की power minus two into d t माइनस इसका समाकलन करेंगे तो t की power minus one upon minus one plus c, तो minus minus plus one upon t plus c, t की वैल्यू पुट कर देंगे वन प्लस कॉस एक्स, तो one upon one plus cos x plus c, ये हमारी वैल्यू हम लोग रख देंगे और ये हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से इसको लगाएंगे। चल देते हैं नेक्स्ट पार्ट पर। तो पार्ट तो ख़त्म हो चुके हैं, क्वेश्चन नंबर आठ पर चलते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर आठ में, समाकलन dx बटे e की पावर x प्लस वन। तो e की पावर x प्लस वन वाले क्वेश्चनों में आपको क्या करना है, सिंपल सा e की पावर x कॉमन ले लीजिए आप। यहाँ पर dx बटे e की पावर x कॉमन ले लिया तो बचा क्या, यहाँ हो गया वन प्लस e की पावर माइनस एक्स, क्योंकि यहाँ वन पास तो e की पावर x है नहीं, तो e की power minus x into d x. अब इसमें हमें क्या करना है, इस e की पावर x को ऊपर भेज देना है, तो बन जाएगा समाकलन e की पावर माइनस एक्स बटे वन प्लस ई की power minus x into d x. अब नीचे वाले फंक्शन को हम t मान लेंगे तो ऊपर वाला हमारा गायब हो जाएगा। कैसे, माना वन प्लस ई की power minus x equal to t, x के सापेक्ष अवकलन वन का जीरो, ई की पावर माइनस एक्स का ई की पावर माइनस एक्स और माइनस एक्स का माइनस वन डी टी बटे डी एक्स, तो e की power minus x into d x बराबर माइनस का डी टी, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का डी टी बटे इसको टी माना था, समाकलन one upon t into d t minus आगे ले लीजिए, तो वन अपॉन टी का log mod t plus c, minus आगे लगा वो लगा रहेगा, टी की वैल्यू पुट कर दीजिए ई की पावर वन प्लस ई की power minus x minus log mod one plus e की power minus x plus c, ये आ गया हमारा आंसर। क्लियर। तो इस तरीके से इसको हम लोग लगा सकते हैं। चल देते हैं क्वेश्चन नंबर नौ पर।
क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नौ में, कॉस एक्स बटे under root one plus sine x into d x. अब देखिए अगर हम वन प्लस साइन एक्स को टी मान लें तो कॉस एक्स हमारा चला जाएगा। तो माना वन प्लस साइन एक्स बराबर टी, वन का एक्स के सापेक्ष अवकलन करो पहले, तो वन का जीरो, साइन एक्स का कॉस एक्स बराबर डी टी बटे डी एक्स, इधर भेज दीजिए कॉस एक्स डी एक्स बराबर डी टी। तो यहाँ से कॉस एक्स डी एक्स चला जाएगा, जिसकी जगह पर क्या आ जाएगा डी टी, और बटे में हो जाएगा रूट टी। तो ये बन जाएगा समाकलन टी की पावर माइनस एक बटे दो इंटू डी टी। इसका समाकलन कर दीजिए तो टी की पावर एक बटे दो बटे एक बटे दो प्लस सी, सबसे नीचे वाला सबसे ऊपर दो यहाँ आ जाएगा। टी की पावर एक बटे दो का मतलब होता है root t plus c, t की वैल्यू पुट कर दीजिए वन प्लस साइन एक्स, तो two under root one plus sine x plus c, ये आ गया हमारा आंसर। चल देते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। समाकलन tan x sec square x under root one minus tan square x into d x. तो देखिए इस प्रश्न में हमें क्या करना है, हम ये रूट के अंदर जो वैल्यू लिखी हुई है इसे टी मानेंगे। तो माना अंडर सॉरी माना one minus tan square x equal to t, x के सापेक्ष अवकलन वन का जीरो माइनस टी स्क्वायर का two t, two tan x और टेन एक्स का सेक स्क्वायर एक्स बराबर डी टी बटे डी एक्स। तो tan x into sec square x d x बराबर डी टी बटे माइनस दो।
अब देखो क्या बनेगा, वैल्यू पुट करेंगे, समाकलन tan x sec square x d x गायब हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा under root t into d t बटे माइनस दो, तो माइनस एक बटे दो कांस्टेंट टी की पावर एक बटे दो इंटू डी टी, तो माइनस एक बटे दो टी की पावर एक बटे दो का समाकलन करेंगे तो तीन बटे दो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तीन बटे दो बटे तीन बटे दो प्लस सी। अब देखिए इस दो से ये दो कट जाएगा, तो माइनस का एक बटे तीन टी की पावर तीन बटे दो प्लस सी। अब केवल टी की वैल्यू पुट करनी है, one minus tan square x minus एक बटे तीन one minus tan square x की होल पावर तीन बटे दो प्लस सी। क्लियर है? चल देते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर, जो इस प्रश्नावली का लास्ट क्वेश्चन है, जिसमें लिखा हुआ है समाकलन one upon cos x minus a into cos x minus b into d x. अब देखिए ये क्वेश्चन भी बहुत इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इसके भी कई रूप हैं। ये क्वेश्चन कॉस में हो सकता है, केवल साइन साइन में हो सकता है, साइन कॉस में हो सकता है और कॉस साइन में हो सकता है। ये चार रूप इस क्वेश्चन के भी हो सकते हैं। ये काफ़ी इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसकी मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि आपको करना क्या है। आपके पास ये जो वैल्यू x माइनस ए और x माइनस बी लिखा हुआ है, इसे क्या करेंगे, देखें ध्यान से। इसकी ट्रिक ये है कि आपको ये जो एंगल लिखे हैं इनको घटा कर लिख लीजिए और बाद वाले में से पहले वाला घटाइए। कैसे, x minus b minus x minus a, bracket खोल दें, बाद वाले में से पहले वाला घटाइए, तो x minus b minus x plus a, ये कट गया, तो ये बन गया a माइनस बी। क्या बन गया, a माइनस बी। और जब यहाँ पर कॉस कॉस हो, जब प्रश्न में क्या हो कॉस कॉस, तो आपको गुणा करनी है और भाग करना है साइन से। किससे, साइन से। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, one upon sine A minus B समाकलन साइन ए माइनस बी, क्योंकि कॉस कॉस है, अगर साइन साइन होता तो भी साइन से गुणा भाग करते, कॉस साइन होता तो कॉस से गुणा करते, साइन कॉस होता तो भी हम किससे गुणा करते, कॉस से, और भाग भी करते कॉस से। क्लियर है? बटे ये जैसा लिखा हुआ है वो ऐसा ही रहेगा, cos x minus a into cos x minus b into d x. अब हम क्या करेंगे, one upon sine A minus B समाकलन, क्या इस ए माइनस बी को हम ये नहीं लिख सकते हैं क्या? बिल्कुल लिख सकते हैं, sine x minus b minus x minus a बटे cos x minus a into cos x minus b into d x. अब क्या करेंगे, अब यहाँ ऊपर फार्मूला लगा देंगे, one upon sine A minus B समाकलन sine A cos B minus cos A sine B बटे cos x minus a into cos x minus b into d x. अब क्या करेंगे, ये फार्मूला खोल दिया साइन ए माइनस बी का, sine A cos B minus cos A sine B, sine A cos B minus cos A sine B. Clear है? One upon sine A minus B. अब देखिए बाई पार्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक बार इतने के बटे ये लिख देंगे, समाकलन sine x minus b into cos x minus a, बटे cos x minus a cos x minus b minus समाकलन cos x minus b sine x minus a बटे cos x minus a into cos x minus b into d x. अब देखें यहाँ पर cos x minus ए और cos x minus a cut जाएगा, cos x minus b cos x minus b cut जाएगा, और ब्रैकेट जरूर लगा दीजिएगा ऊपर, वरना आपका क्वेश्चन गलत माना जाएगा। Sine A minus B by part करने से पहले ब्रैकेट जरूर लगाएं। साइन बटे cos tan x minus b into d x, यहाँ भी डी एक्स आ जाएगा, minus tan x minus a, sine बटे कॉस टेन होगा ना, इंटू डी एक्स। अब क्या करेंगे, अब ध्यान से देखिए, हम लोग इसको ऐसा करेंगे टेन का समाकलन, तो जिसका आपको सूत्र नहीं मालूम है यहाँ पर हम सूत्र लिख देते हैं। समाकलन टेन एक्स डी एक्स का होता है log mod sec x plus c, ठीक है, ये समाकलन होता है। तो अब देखिए यहाँ पर हम यही फार्मूला लगाने जा रहे हैं, one upon sine A minus b log mod sec x minus b, और जिसको ये टी है, जिसको टी माना उसके अवकलन से भाग, x का वन बी का जीरो, तो वन से भाग करने का कोई मतलब नहीं है, minus log mod sec x minus a bracket बंद प्लस सी। अब हम लॉग कॉमन ले लें तो आ जाएगा one upon sine A minus b log bracket में लॉग बाहर ले लिया, तो जब माइनस में होगा तो ये कहाँ में जाएगा, बटे में, एक्स माइनस बी बटे सेक एक्स माइनस ए।
ठीक है, ये मॉड लगा दिया प्लस सी। तो इस तरीके से इसको हम लोग हल कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं काफ़ी अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। अगर मेरा बताया हुआ आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। Thank you for watching.